हेलो दूस्तों स्वागत आप सबका आपके अपने चाहर आ रहे हैं ग्लोरी में और आपको बताएंगे कि जैसे आप इसको आया और रिक्टैंगर का जो अंदर का वर्ग होता है इसकी आप संथ्या को कैसे कांट कर सकती है दोस्तों इसे कांट करने का हम आपनों को विल्कुल सिंबल ते पताएंगे तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज शुड़ करिएगा लाइक अब्सकार में चैनल को सब सुने क्या है तो प्लीज चैनल करिएगा सब्सक्राइब और पिल आइकोल जो बिसक्राइजे से में जहर नेम नोट्फिकेस को सबसे पह वन तू एंट त्री दूस्तो ये क्या है ये एक स्क्वाइर है और इसके अंदर का जो बढ़ गया है इसकी संक्या हमें ग्यात कर दी है दूस्तो अगर यहीं पर आपको सिर्फ इसका बॉक्स काउंट करना रहा ताब इसको आप सिंप्ली काउंट कर सकते हैं कैसे सबसे पर अब श्रीज़फरार आप जोओं करिए ने जोड़ेंटल दील गाउनल को रहें जीतने वक्स और वर्टिकल बाक्स काउंट करीए तो यहां पर नुटिकल थी दूस्त जो जितने वे इंप्स हैं और जितने वे वर्टिकल बाक्स है उन दोन दों क्या करते हैं बल्किक्छ और चोटे वाक्स हैं तो इसके लिए आप क्या करेंगे कि ऐसे भी काउंट कर सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 अगर यह पर कोई बड़ा वाक्स है था तो इसको आप इस तरह से काउंट कर सकते हैं इस तरह से मैंने आपको बताया दोस्तों लेकिन हमने आपसे पूछा है कि इसके अंदर क जुबार्ग है इसके संजांप आप जाद करिए दोस्तों इसमें प्यागा रहेंगे कि सबसे पहले वरिजांटल वाक्स हो करिए तो वो 3 है क्योंकि मैंने अभी कांट किया और वाटिकल फ्री है तो हम 3 मुल्टिकल कर देंगे तो नहीं ना जाएगा आप देखिए दोस्त दोस्तों यहां पर आप वान तम करके भी लिख सकते हैं आपको यहां पर डायरेक्ट भी कर सकते हैं कोई जुरूर नहीं है यहां पर आप बॉक्स करके ही बॉक्स कांट करके ही यहां पर लिखे आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं अब यहां पर वन बॉक्स है तो हम कर देंग तो 14 आजाएगा, हमारा स्क्वाइब, 1, 2, 3, 4 and 5, 5, 1, 2, 3, 4 and 5, दोस्तो अब यह क्या है, ये एक स्क्वाइर है, तो इसके अंदर का जो वर्ग है, इसकी सन्ट्रा को हमें यार करना है, दोस्तो अगर आपको यहीं पर सिर्फ बॉक्स को काउंट करना रहता, तो अब क्या करते हैं सबसे पहला आप horizontal box को count करिए तो 1 2 3 4 5 horizontal box है तो यहापर हम निखलेंगे 5 अब vertical box को कौन करिए यहां पर हमारे टोटल box 25 है लेकिन हम ने आप से पूछा है किसके अंदर का रिवाइद है इसके संक्या को आप याद कीजिए दोस्तों यहां पर आप क्या करेंगे सबसे पहले horizontal box को करिए तो वह कितने अपायट है क्योंकि मैंने अभी काउंट किया और vertical box भी 5 है ठीक है दोस्तों तो यहां पर हम 5 x 5 कर देंगे तो कितना जाएगा 25 बाद आएगा अब दोस्तों इससे हम लोग box काउंट करके नहीं solve करेंगे अब इससे हम जागरेंगे कि direct करेंगे तो 5 से वनकां 4 तो 4 x 4 क्योंकि देखिए दोस्तों horizontal 4 box है और vertical भी 4 box है 1 2 3 4 इसलिए हम यहां पर 4 मेंट कर दिया इकुल टू 16 अब 4 से वनकम कितना होता है 3 3 multiply 3 कर देंगे क्योंकि 1 2 3 horizontal है और 1 2 3 यह वर्टिकल भॉक्स है इसके अन्य आप पर 3 वर्टिप्राइट रिकाट दिया तो कितना जाएगा 9 तब 3 से 1 कम कितना होता है 2 तो हम कर देंगे 2 multiply 2 आज जाएगा 4 क्योंकि यहां पर horizontal भी 2 box है और vertical भी 2 box है इसलिए हम आपर 2 multiply 2 कर दिया अब यह 1 box है हम कर देंगे 1 multiply 1 और इसे भी 2 से 1 कम 1 ही होता है तो हजाएगा 1 तो दोस्तों आप यह multiply कर देंगे जितना भी number आया है इसको हम लोग्या कर देंगे add कर देंगे तो 16 plus 4 कितना होता है 20 और 20 plus 9 कितना होता है 29 और 29 plus 1 कितना होता है 30 तो दोस्तों अब 30 plus 25 कितना होता है इसमें अप्ला करिए कि सबसे पहले 5 को बूल जाएए इसको बार में प्लस कर देंगे तुई कितना बचा 20 बचा तो 30 और 20 कितना हो जाएगा 50 और जो 5 है इसको प्लस कर देंगे तो 55 बाग गया यहाँ अपर आ जाएगा 55 इसको आएएज दोस्तों दोस्तों अभी तक तो हमने देखा था कि वर्ग के अंदर का जो वर्ग होता है इसकी संक्याप क्यासे ग्याद करेंगे अब आई हम देख लेते हैं कि आयत के अंदर का जो वर्ग होता है इसकी संक्याप क्यासे ग्याद करेंगे कि वन कि टूएंड थ्री दोस्तों अब यह क्या है यह एक रिक्टैंगल है और इसके अंदर का जो वर्ग है इसके इसन के हाँ में याद करना है दोस्तों अगर आपको यहीं पर से इसके अंदर के बॉक्स काउंट करने लेते तो आप इसको सेंप्री काउंट कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया था है इसको आपको सौर्ब करते समय कि आप क्या करिए कि पहले होर्जेंटल बॉक्स काउंट करिए और उन दोनों का मुल्टिप्लाइब कर दीजिए आपका आजाएगा अब यह रिखे इसमें हम से खेले होजे इसके सिक्स बाक्स है तो यह दिए रिखेंग लिटें सिक्स आवर्टिकल 209 वांटोटी कर देंगे शिक्स एजक है 18 दोस्तों आप देखिए 6 से 1 कम कितना होता है 5 और 3 से 1 कम कितना होता है 2 तो 5 multiply 2 equal to 10 हो जाएगा क्योंकि दोस्तों देखिए horizontal इसमें 5 box है 1 2 3 4 5 और vertical 2 box है 1 2 इसलिए आपने आपर 5 multiply 2 कर दिया दोस्तों यहां पर हम तब तक multiply करते जाते हैं जब तक यहां पर 1 ना है जाए अगर देखिए इसमें 5 से बनकम और 2 से बनकम 1 तो 4 बन जाए 4 क्योंकि दोस्तों देखिए horizontal इसमें 4 box है और 1 इसलिए उन्हें 4 multiply 1 कर दिया तो यहां पर आ गया 4 दोस्तों अभी जितना पर आया है इस कॉल्म क्या करेंगे प्लस कर देंगे तो दिखिए 10 और प्लस 18 कितना हो जाएगा 28 और 28 प्लस 4 कितना हो जाएगा 32 तो यहां पर आ जाएगा 32 स्क्वायर अब जैसके दुस्तों यह भी एक रिक्टाइंगल है 1, 2, 3, 4, 5 and 6 1, 2, 3, 4 and 5 दोस्तों अब देखिए इसके अंदर का जो वर्ग है इस की संक्या हमें व्याद करनी है तो इसको भी हम बिल्कुल उसी तरह से करेंगे देखिए सबसे पहरे मोईजेंटल बॉक्स कौन करेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 वो कितने है 6 है यहां पर मिखलेंगे 6 multiply अब वर्टिकल बॉक्स कितने है 1, 2, 3, 4, 5 5 है तो यहां पर हम 6 multiply 5 कर देंगे तो कितना हो जाएगा 30 हो जाएगा और 6, 7 कम कितना होता है 5 multiply 5, 7 कम कितना होता है 4 यहां पर हम निदेंगे 4 अब देखे जुस्तु 5, 4 जा 20 तो आप पर मिखले 20 क्योंकि यहां पर होर्जेंटल 5 बॉक्स हैं और वर्टिकल कितने बॉक्स है 4 बॉक्स है 1, 2, 3, 4 तो इसलिए यहां पर हमने 5 multiply 4 कर दिया अब 5 से 1 कम कितना होता है 4 और 4 से वंकम कितना होता है? 3 4 x 3 तो कितना जाएगा? 4 x 3 जाएगा 12 तो यहाँ पर हम रिखलेंगे 12 क्योंकि होरिजेंटल हमारे 4 बॉक्स है और वर्टिकल वर्टिकल 3 बॉक्स है 2, 3 तो इसलिए यहाँ पर हमने 4 x 3 कर दिया अब 4 से वंकम कितना होता है? 3 मुल्टिप्लाई 3 से वंकम कितना होता है? 2 जिसलिए 3 मुल्टिप्लाई 2 कितना हो जाएगा? 6 x हो जाएगा दोस्तोई यहाँ पर हरिजेंटल 3 बॉक्स है और वर्टिकल भी 2 बॉक्स है इसलिए आपर हमने 3 multiply 2 कर दिया, अब 3 से बंकम 2 होता है, multiply 2 से बंकम 1 होता है, तो हो जाएगा 2, दोस्तों यह horizontal 2 box है, और यह 1, तो इसलिए आपर आगिया 2 multiply 1, तो आगिया 2, दोस्तों अब यह जितना में हमराया multiply खांडे पर, इसको में क्या करेंगे, add कर देंगे, तो add करते हैं, तो रिखिए, है 30 plus 20, कितना हो जाएगा, 50, और 50 plus 12, कितना हो जाएगा, 62, और 62 plus 6, कितना हो जाएगा, 68, और 68 plus 2, कितना हो जाएगा, 70, तो यहाँ को आगा 70 square, तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगी, तो प्रीज इस उड़कर येगा like, मैं फि सब्सक्राइब ने क्या है, तो प्लीज चलम करिएगा subscribe, और विल आइकम जब बुस करें, जैसे मेरी हर नेवी प्रोट्फिकरेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सकते, तो दोस्तों ने अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से, जैल जै भारत